हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे हैं और पढ़ाई को अच्छे से कंटिन्यू कर रहे होंगे। मैं हूं प्रशांत माहेश्वरी और fun with physics YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो क्लास में हम chapter number first electric charge and field का न्यूमेरिकल नंबर 1.11 डिस्कस करने वाले हैं। बहुत बढ़िया न्यूमेरिकल है NCERT का, तो प्लीज अच्छे से एक बार के लिए इसको देख लीजिए, पढ़ लीजिए, फिर हम इसका सॉल्यूशन करते हैं। चलिए, आप सभी ने क्वेश्चन को तो पढ़ ही लिया होगा। अब क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा बता देता हूं, उसकी ब्रीफिंग दे देता हूं कि है क्या चीज। इसमें हमारे पास में बच्चों एक सिलेंडर दिया हुआ है जिसकी लेंथ 20 सेंटीमीटर है, ठीक है, और उस सिलेंडर का रेडियस 5 सेंटीमीटर है, जिसे जब मैं मीटर में कन्वर्ट करता हूं it will become 5 into ten to the power minus two metre. खास बात क्या है, इस सिलेंडर का जो हाफ पार्ट है वो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में है और रिमेनिंग हाफ पार्ट जो है वो नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में है। मतलब 10 सेंटीमीटर पॉजिटिव एक्स में है और 10 सेंटीमीटर ही नेगेटिव एक्स डायरेक्शन के अंदर है। इलेक्ट्रिक फील्ड की बात समझिए, राइट हैंड साइड का मतलब पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन का जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी डायरेक्शन प्लस का आई कैप है, पॉजिटिव एक्स ही है, और नेगेटिव एक्स में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका डायरेक्शन नेगेटिव एक्स की तरफ ही है, माइनस का आई कैप है। अगर आप वैल्यू देखेंगे it is minus two hundred I cap, ठीक है। तो दोनों तरफ अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन देखेंगे तो दोनों तरफ आउटवर्ड ही है, है ना, बाहर निकलता हुआ इलेक्ट्रिक फील्ड है, बहिर्मुखी इलेक्ट्रिक फील्ड है। हमें इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में फोर क्वेश्चंस को सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि चार ही पूछे हैं। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि इसकी जो ये फ्लैट सरफेसेस है ना, समतल सतह, इनसे कितना फ्लक्स बाहर निकल रहा है, फर्स्ट क्वेश्चन है। तो इन राइट और लेफ्ट दोनों से पूछ रहा है और वो आसानी से कैलकुलेट कर लेंगे। फिर इसकी जो ये कर्व्ड सरफेस है, सिलेंड्रिकल पार्ट है, इससे कितना फ्लक्स बाहर निकल रहा है वो पूछ रहा है। तीसरा, इस एंटायर सिलेंडर से कितना फ्लक्स बाहर निकल रहा है वो पूछ रहा है। एंड फाइनली इसमें कितना चार्ज है, है या नहीं है, अगर नहीं है तो जीरो हो जाएगा, अगर है तो कितना है वो पूछ रखा है, ठीक है। अब अगर सारी ही बात फ्लक्स की चल रही है बच्चों तो सिंपल सा फॉर्मेट ध्यान में रखो। ट्वेल्थ में जब आप इलेक्ट्रिक फ्लक्स पढ़ते हैं तो आप दो फॉर्मूला गौर करते हैं, क्या भाई, एक तो E डॉट एस और अगर वेरिएबल है तो E डॉट डी एस, ठीक है, कुछ ऐसा ही पढ़ते हो, अगर वेरिएबल है तो E dot D S, otherwise हम gauss law यूज करते हैं। कौन सा law? Gauss law, Q divided by epsilon naught, यही है। हम्म, शुरुआत की जो क्वेश्चन है ना उसके अंदर हम E डॉट एस का यूज करने वाले हैं। किस तरीके से करेंगे, क्योंकि डेटा हमारे पास में ई और एस का ही है। शुरुआत वाले क्वेश्चंस में क्यू का कोई डेटा नहीं है, क्यू तो हमें पूछा है, अगर क्यू पता होता तो आसानी से इसका फ्लक्स कैलकुलेट हो जाता, ठीक है। अभी हम सिर्फ और सिर्फ E डॉट एस से काम करेंगे और किस तरीके से करेंगे वो देखिए बच्चों। तो मैं यहां पर राइट हैंड साइड वाले पार्ट को यूज कर रहा हूं और राइट हैंड साइड वाले पार्ट के लिए हम फ्लक्स को कैलकुलेट कर रहे हैं। क्या होगा formula? That is E dot S. अब एस को थोड़ा समझते हैं, यहां पर मैं ई का जो वैल्यू है वो तो मैं राइट हैंड साइड वाला लिख दूंगा, that is 200 i cap, positive के साथ में ही था। डॉट एस का भी तो अपना एक डायरेक्शन है, इसका अगर आप एरिया वेक्टर देखते तो इसका एरिया वेक्टर भी तो ऐसा ही जाता, तो मैं देखता कि इसका एस वेक्टर इस तरफ जाता, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में आता, ठीक है। और इसका एरिया कितना है, पाई आर स्क्वायर, सर्कुलर है बच्चों, वृत्तीय भाग है, पाई आर स्क्वायर। तो हमने देखा इसका एरिया तो पाई आर स्क्वायर है जिसमें आर की वैल्यू मेरे को पता है, और उसका डायरेक्शन क्या है, आंसर है आई कैप डायरेक्शन है, ठीक है। I cap dot I cap देखो बच्चों कितना होता है, आंसर है वन होता है। चलिए वैल्यू को पुट कीजिए, 200 multiplied 3.14 multiplied R square, R square 5 into five बच्चों, into ten to the power minus four. Minus four क्यों आया आप सभी को पता चल गया होगा। सॉल्व कर लेते हैं इसको थोड़ा सा आगे। फाइव इंटू टू टेन होता है, तो ये मेरे हिसाब से थाउजेंड बन जाएगा ना, है ना। It will be thousand multiplied 3.14 and multiplied 5 into 10 to the power minus four. ये 10 की पावर माइनस फोर, ये 10 की पावर प्लस का थ्री, बताओ कितना आएगा, 10 की पावर माइनस वन आएगा, ठीक है। तो it will be 10 to the power minus one, और इसको इससे मल्टीप्लाई करो, 3.14 को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये इसका जस्ट हाफ कर दो, मतलब 3.14 का हाफ कितना होता है, 157 में जाएगा क्या, 1.57 जाता है। और पॉइंट के हिसाब से अगर मैं काम करूं तो ये पॉइंट कुछ इस तरफ लग जाएगा, ठीक है। सॉल्व कर लीजिएगा, यही आएगा। Into ten to the power minus one, हाँ टेन की पावर माइनस वन, इसको सॉल्व करेंगे तो it will be one point five seven. Unit बताओ देता हूं, यूनिट बताओ, इसकी यूनिट क्या होगा, इसका मात्रक क्या होगा, कितना भाई, वोल्ट इंटू मीटर या फिर न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम, ठीक है। तो ये इसका, ये आपने काम किया राइट हैंड साइड के लिए, अभी लेफ्ट हैंड साइड बाकी है। अगर हम लेफ्ट हैंड साइड को थोड़ा सा गौर करते हैं, चलो लेफ्ट हैंड साइड की बात करते हैं, तो लेफ्ट हैंड साइड का electric field left hand side वाला ही यूज होना चाहिए। दैट इज, मैं अभी ई डॉट एस ही लिख देता हूं, फॉर्मूला जरूर लिख करके आइएगा क्योंकि हाफ मार्क फॉर्मूले का देता ही देता है, ये ध्यान में रखिएगा। चलिए ई का value minus two hundred I cap, dot लगा देते हैं। S again pi R square है, लेकिन इस बार जब आप इसका एरिया वेक्टर देखते हैं तो वो पॉजिटिव एक्स में जा रहा है या नेगेटिव एक्स में जा रहा है, सोचो यार, सोचने के क्या है, सामने देखो कितना नेगेटिव एक्स डायरेक्शन दिखाई दे रही है। तो जब आप इसका एरिया वेक्टर लिखेंगे पाई आर स्क्वायर, तो उसके साथ में डायरेक्शन लगाओगे ना तो वो माइनस का आई कैप लगाइएगा देवताओं, ठीक है। तो it will be pi R square और डायरेक्शन है माइनस का I cap. I cap dot I cap होता है वन, माइनस इंटू माइनस होता है plus, so it will be again 200 pi R square. बताओ वही है क्या, बताओ यार, गौर करो, यही बैठ रहा है मेरे हिसाब से। 200 पाई आर स्क्वायर, 200 पाई आर स्क्वायर, वैल्यू उतनी आएगी क्या, 1.57 वोल्ट मीटर। ठीक है, दिमाग में रहेगा, सिंपल सा था। तो ये हमने दोनों फ्लैट सरफेसेस के लिए देख लिया। नेक्स्ट समझिए बी, और ये बहुत सिंपल है यार, बहुत सिंपल है। अगर मैं इसको देखता हूं, मतलब इस सिलेंडर को अगर मैं गौर करता हूं और इसका सिलेंड्रिकल पार्ट में कोई भी एरिया कट कर लो, कोई भी आपके मन मर्जी आए वो, यहां पे कट कर लो, यहां कट कर लो, यहां कट कर लो, यहां कट कर लो, जो आपको अच्छा लगे वो कट कर लीजिएगा। ठीक है, अगर मैं इस वाले पार्ट की बात करता हूं, इस तरफ देखता हूं, तो हम ये देखते हैं कि इसका इलेक्ट्रिक फील्ड एक्स डायरेक्शन का तो इसी तरफ है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो इस तरफ काम कर रहा है, लेकिन सिलेंड्रिकल पार्ट का एरिया वेक्टर कहां की ओर काम करेगा, परपेंडिकुलर और आउटवर्ड। एंगल कितना डिग्री बनाएगा देवताओं, 90 डिग्री। चलो ये तो इस तरफ वाले की बात करी, आप इस तरफ कट कर लो, आप इस तरफ कट कर लो, इस तरफ देखोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ जा रहा है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड आपका, ठीक है, लेकिन एरिया वेक्टर देखोगे तो इसी तरफ देखोगे, अगेन एंगल देखिए 90 डिग्री है। तो जब मैं इसके कर्व्ड पार्ट की बात करता हूं, सिलेंड्रिकल भाग की बात करता हूं, वक्रीय सतह की बात करता हूं, तो मैं लिखता हूं ई डॉट एस, और आगे सॉल्व करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, डायग्राम जैसे ही आप बनाएंगे तो ये प्लीज इंडिकेशन दे दीजिएगा, ठीक है। वहां पर हम बस इतना ही बोलेंगे it is E S cos 90, cos 90 का वैल्यू जीरो होता है, आंसर है जीरो फ्लक्स। यहां से इस वाले पार्ट से फ्लक्स का कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। चलो ये था बी। अब सी क्या है, total flux linked with the cylinder, इससे कितना electric flux जा रहा है, आंसर है टोटल फ्लक्स, जितनी भी सरफेसेस है सभी के फ्लक्स को ऐड कर दीजिए, राइट हैंड साइड का flux plus left hand side का फ्लक्स प्लस कर्व्ड पार्ट का फ्लक्स। चलिए right hand side plus left hand side plus curved, चलिए ये दोनों तो सेम थे, 1.57 प्लस 1.57 प्लस 0, 1.57 और 1.57 3.14, ठीक है, it will be 3.14 unit volt metre total flux है ना, रिजल्टेंट फ्लक्स इतना है। अब हमारे पास में फ्लक्स आ चुका है। फोर्थ क्वेश्चन जो पूछा है आपको बच्चों, दैट इज चार्ज. फ्लक्स का formula according to Gauss law Q divided by epsilon naught होता है नहीं होता? हम्म, अगर हम यहां से चार्ज को सॉल्व करते हैं तो charge will be phi into epsilon naught, यही तो है। चलिए फाई का वैल्यू दैट इज Epsilon naught सभी को पता होना चाहिए 8.85 into ten to the power minus twelve, जो भी आए कुलाम लगा दीजिएगा। इसका सॉल्यूशन आपके हाथ में है, कैलकुलेशन आप कर लीजिएगा, ठीक है। चलो उम्मीद करता हूं ये न्यूमेरिकल आपको क्लियर होगा। हम और न्यूमेरिकल्स करने वाले हैं, नेक्स्ट आने वाले वीडियोस में आपको बचे हुए एग्जाम्पल भी देखने को मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। Have a good day, take care.